ये स्टूडेंट्स आप देख रहे हैं 2024 का सैंपल पेपर नंबर 1 इकोनॉमिक्स का। तो ये SP1 है आपका इकोनॉमिक्स का, याद रखना है आपको। SP1, 2, 3, 4 then 5, आपको 5 सैंपल पेपर्स मिलेंगे, जिसमें से आप पहला पार्ट यहाँ पे देख रहे हैं, फर्स्ट सैंपल पेपर आप यहाँ पे देख रहे हैं। इसके अलावा जो आपके अन्य सब्जेक्ट हैं उनके भी सैंपल पेपर्स अपलोड कर दिए गए हैं। तो हम बात करते हैं इसके सॉल्यूशन की, कैसा रहेगा इसका सॉल्यूशन। और जो भी आप PDF प्राप्त करना चाहते हैं, तो अगर आप PDF चाहिए आपको इस सॉल्यूशन का पूरा PDF, तो 50 रुपीज़ ईच सब्जेक्ट का जो है आपको देना होगा। जी पे कर सकते हैं आप, या फिर आप कर सकते हैं फ़ोन पे। ठीक है, आपको जो है नंबर मैं बता देता हूँ, फ़ोन पे भी कर सकते हैं या फिर आप जी पे कर सकते हैं। नंबर रहेगा 8469022568। इस नंबर पे आप ये पेमेंट कर सकते हैं और आपको एवरी सब्जेक्ट के लिए 50 रुपीज़ चार्ज देना होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के पहले भाग से। यहाँ पर जो क्वेश्चन पूछा गया है, statements that are correct in relation in micro economics. तो माइक्रो इकोनॉमिक्स में जो कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है वो आपको बताने हैं। ऑप्शन है आपके पास ए, बी, सी और डी। ये चारों ऑप्शंस में से कौन सा बेस्ट ऑप्शन है वो आपको सेलेक्ट करना है। यहाँ पे देखिए पहला क्वेश्चन का जो आंसर यहाँ पे दिया गया है, micro economics is concerned with the study of individual economic units. बिल्कुल सही आंसर है ये, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। तो ये पहला स्टेटमेंट आपका सही हो जाता है। बी जो है micro economics uses lumping method, तो यहाँ पर ये स्टेटमेंट आपका गलत है, रॉन्ग स्टेटमेंट है। सी ऑप्शन देखिए, micro economics provides basis for the condition of economic welfare, बिल्कुल राइट ऑप्शन है आपका। Now the D option, इसमें क्या है बोला गया है, micro economics studies the determination of general price level, ये भी माइक्रो इकोनॉमिक्स में नहीं आता है। तो यानी कि दो स्टेटमेंट्स आपके गलत हो गए, statement number A and C, ये दो सही हैं। तो हमारे को ए एंड सी देखना है कि ए एंड सी कहाँ पे सही है, A B, B C, C D, A C, यानी फोर्थ ऑप्शन जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, फीचर्स ऑफ मोनोपोली। मोनोपोली जिसको हम एकाधिकार बोलते हैं, जिसकी एक ही दुकान हो और एक अपनी मर्जी से प्राइस में वो जो है वॉल्यूम को बेच सके, सामान को बेच सके, उसको बोलते हैं मोनोपोली, यानी कि एकाधिकार। वो सामान कहीं नहीं मिलेगा, उसी दुकान में मिलेगी, उसी को बोलते हैं मोनोपोली, यानी कि एकाधिकार, एक का अधिकार रहता है उस पर। तो फीचर ऑफ मोनोपोली क्या होता है आप समझ चुके होंगे आप। तो फीचर क्या होते हैं इसके मोनोपोली के, हम देखते हैं। प्राइस डिस्क्रिमिनेशन हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है भाई, प्राइस वो अपनी मर्जी से रख सकता है। तो यहाँ पर जो है अन्य बाजार की तुलना में, अन्य दुकानों की तुलना में जो है प्राइस का डिस्क्रिमिनेशन आपको देखने को मिल सकता है, तो ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। Large number of sellers, monopoly जब मैंने बताया एक अधिकार का होता है तो इसमें लार्ज नंबर्स ऑफ सेलर हो ही नहीं सकता। अगर सारे लार्ज नंबर्स ऑफ सेलर होंगे तो मोनोपोली कैसे कहलाएगा। मोनोपोली मतलब होता है एक का अधिकार।
सी ऑप्शन है कंट्रोल ओवर प्राइस, बिल्कुल ऑप्शन सही है, कंट्रोल कर सकता है प्राइस को, वो चाहे तो 10 रुपये की चीज़ 100 रुपये में बेच सकता है। तो ये मोनोपोली की एक सिस्टम होता है। कोई चीज़ आप देखने कभी भी, जैसे कि LG का आपने कोई प्रोडक्ट लिया है तो LG के सामान में या जो भी आपने इक्विपमेंट ले रखा है उसमें जो भी आइटम आपका ख़राब हुआ है तो वो LG की ही दुकान से आपको मिलेगा, ना कि आप जा कर के सैमसंग से या फिर वीडियोकॉन से या फिर कोई भी इंडस्ट्री के जो भी इक्विपमेंट्स हैं वहाँ से आप परचेज नहीं कर सकते। उसी को बोलते हैं मोनोपोली, जिसका एक का अधिकार हो उसका सामान उसी में लगेगा, उसके अलावा आप किसी का सामान उठा के उसमें नहीं लगा सकते हैं। तो ये भी ऑप्शन सही है। No control on market supply, देखिए इसमें आपका डी ऑप्शन जो है ना ये गलत है। No control on market supply ये मोनोपोली में कर ही नहीं सकता है, तो इसीलिए बिल्कुल ये स्टेटमेंट भी आपका गलत है। तो यहाँ पर जो है हमारे पास दो ऑप्शंस देखते हैं, ए और सी जो है इसके राइट ऑप्शन है, यानी कि option number A and C, first option he correct हो जाता है आपका। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है थर्ड स्टेटमेंट देखते हैं क्या बोला गया है। Statements that highlight the significance of index number. कौन सा स्टेटमेंट है जो सिग्निफिकेंस ऑफ इंडेक्स नंबर को जो हाईलाइट करता है, दिखाता है, शो करता है, कौन सा स्टेटमेंट है वो हमें बताना है। तो इंडेक्स नंबर का जो हमारे को जो भी चीज़ें हैं यहाँ पे दी गई हैं, index numbers are useful for making future predictions, बिल्कुल सही ऑप्शन है ये कि भाई हम फ्यूचर प्रेडिक्शंस को इंडेक्स नंबर के थ्रू जो है मार्क कर सकते हैं। इसके बाद जो बी ऑप्शन है, index number help in the measurement of inflation, ये भी सही है। इन्फ्लेशन में जो है इंडेक्स नंबर जो है मेजरमेंट के काम आता है। इन्फ्लेशन के समय में जब हमारा जो स्थिति जो है जिसको आर्थिक स्थिति है उसमें इन्फ्लेशन होता है, कम डाउन होता है, मार्केट अप डाउन होता है, तो उसमें जो है ये इंडेक्स नंबर काम करते हैं, हेल्प करते हैं मेजरमेंट के लिए। नेक्स्ट जो इसमें आपसे बोला गया है, index number help to frame suitable policies. Suitable policies जो है बनाने के लिए इंडेक्स नंबर सहायक हैं, ये भी सही ऑप्शन है। Index numbers can be misused, ये इंडेक्स नंबर तो आप मिसयूज नहीं कर सकते। जब ये तीन स्टेटमेंट आपके सही बातें बता रही हैं तो मिसयूज कैसे कर सकते हो, तो ये ऑप्शन हो जाता है गलत। यानी कि हमारे पास जो ऑप्शन आएगा सही वो कौन सा होगा, A B and C. A B and C कौन सा है, फोर्थ ऑप्शन आप देख रहे हैं करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन उसकी बात करते हैं। यहाँ पूछा गया है ऑब्लिगेटरी फंक्शंस ऑफ गवर्नमेंट। तो गवर्नमेंट के ऑब्लिगेटरी फंक्शंस कौन कौन से हैं जो हमें आपको ऑप्शंस दिया गया इसमें हमें देखना है। प्रोविजन ऑफ एम्प्लॉयमेंट, ये प्रोविजन करता है क्या एम्प्लॉयमेंट का? बिल्कुल नहीं करता है, तो हमारा हो जाएगा ये गलत। Maintaining internal law and order, internal law और ऑर्डर जो है, लॉ एंड ऑर्डर को जो है कौन करता है, गवर्नमेंट ही पास करता है, तो ये स्टेटमेंट हमारा सही है। वेलफेयर मेजर्स, वेलफेयर मेजर्स जो है गवर्नमेंट का कोई काम नहीं है, ये वेलफेयर मेजर्स तो अपनी स्थिति के हिसाब से करते हैं, तो ये भी स्टेटमेंट हो जाता है गलत। एक्सपोर्टिंग गुड एंड सर्विसेज, तो एक्सपोर्टिंग गुड एंड सर्विसेज, तो क्या ये एक्सपोर्ट करते हैं गुड एंड सर्विसेज को? हमारा जो ऑब्लिगेटरी फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट है, ऑब्लिगेटरी की बात कर रहा है, तो ये भी नहीं है। तो यानी कि हमारा केवल एक ऑप्शन आता है बी ऑप्शन सही। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही होगा, थर्ड ऑप्शन जो है यहाँ पे करेक्ट हो जा रहा है।
नेक्स्ट जो पार्ट है उसकी बात करते हैं। जैसा मैंने बताया, आप पर PDF 50 rupees दे करके कोई भी PDF प्राप्त कर सकते हैं जो हमारे चैनल पे आप देख रहे हैं। फ़ोन पे, गूगल पे कर सकते हैं, नंबर मैं आपको बता चुका हूँ। पांचवा जो स्टेटमेंट है यहाँ पे पूछा गया है constituents in organised money market in India. अब वो जो कॉन्स्टिट्यूएंट हैं ऑर्गेनाइज्ड मार्केट ऑफ इंडिया में वो कौन कौन से हैं। सबसे पहले बात करें कि कॉमर्शियल बैंक्स, बिल्कुल कॉमर्शियल बैंक्स जो है कॉन्स्टिट्यूएंट हैं मनी मार्केट के, क्योंकि ये कॉमर्शियल बैंक्स है ना, सभी को लोन्स देते हैं, सभी के लिए जो है काम करते हैं, तो ये ऑप्शन तो बिल्कुल सही है। मनी लेंडर्स, क्या मनी लेंडर्स ये काम करते हैं सभी के लिए? मनी लेंडर्स कभी सभी के लिए काम नहीं करते हैं, वो अपने हित के हिसाब से काम करते हैं, तो ये स्टेटमेंट हो गया गलत। ट्रेडर्स, ट्रेडर्स भी अपने लिए काम करते हैं, तो ये भी स्टेटमेंट हो जाता है गलत। ट्रेडर्स मतलब जो है सप्लाई करते हैं और मार्केट में सप्लाई करते हैं, आपसे कोई लिंक नहीं है, तो ये ट्रेडर्स यहाँ पे हो जाता है। Discount and finance house of India, तो yes, discount and finance house of India जो भी हाउसिंग फाइनेंस करते हैं तो इसमें जो है ऑर्गेनाइज मनी मार्केट में ये शामिल होता है, कॉन्स्टिट्यूएंट है ये भी, तो डी ऑप्शन भी करेक्ट हो जाता है। तो यहाँ पे option number A and D correct है, तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा यहाँ पे? ए एंड डी करेक्ट है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट जो पार्ट है उसकी बात करते हैं, नेक्स्ट स्टेटमेंट देखते हैं। स्टेटमेंट चेंज, यहाँ पे question change, find the odd out, odd word out आपको फाइंड आउट करना है। सबसे पहले देखिए फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन कौन कौन से होते हैं। लेबर बिल्कुल आपका होता है, लेबर है, लैंड है और एंटरप्रेन्योर भी है। इंटरेस्ट का कोई फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन से कोई लेना देना नहीं है, तो यहाँ पे जो आपका ऑड है वो कौन सा है, इंटरेस्ट है, तो ये आपका स्टेटमेंट सही है, ठीक है। यानी कि आपको चूज करके लिखना था कि कौन सा इसमें से आपका फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन नहीं है, ऑड आपको फाइंड आउट करना है। डायरेक्ट डिमांड, तो डायरेक्ट डिमांड में क्या आ जाएगा? डायरेक्ट डिमांड कार हो जाएगा, परफ्यूम हो जाएगा और शुगर, ये डायरेक्ट डिमांड कर सकते हैं, ठीक है। लेबर डायरेक्ट डिमांड नहीं, इनडायरेक्ट है, लेबर आपको जो है इनडायरेक्ट डिमांड में आता है, तो यहाँ पे लेबर जो है इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, factor leading to increase in supply, कौन से फैक्टर्स जो है वो सप्लाई को इंक्रीज करने के लिए लीड करते हैं? तो यहाँ पे फेवरेबल नेचुरल कंडीशंस, क्या ये सही है? तो ये बिल्कुल सही है। Increase in cost of production, अगर कॉस्ट में प्रोडक्शन, अगर कॉस्ट प्रोडक्शन का कोई चीज़ हम बना रहे हैं अगर वो इंक्रीज हो जाएगी तो लेबर सरप्राइज, जो लेबर सप्लाई है, leading of increase in supply, जो फैक्टर्स जो लीड करेंगे इंक्रीज करने के लिए सप्लाई को, वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो यहाँ पर जो है यही मिस है। बाकी डिक्रीज इन गवर्नमेंट टैक्सेस तो बहुत अच्छी बात है, बहुत इंक्रीज करेंगे हम सप्लाई को। एडवांस टेक्नोलॉजी और भी इंक्रीज हो जाएगा, तो यहाँ पर जो है आपका इंक्रीज इन कॉस्ट प्रोडक्शन जो है ये गलत स्टेटमेंट है, यहाँ पर ऑड है।
फोर्थ है classification of markets on the basis of time, तो कौन कौन से होते हैं? तो हमारे को पता है कि शॉर्ट टाइम पीरियड जो है या शॉर्ट पीरियड टाइम के लिए भी हमारा मार्केट जो है वो रहता है बेसिस ऑफ टाइम पे। लॉन्ग पीरियड टाइम भी होता है, उसके अलावा वेरी लॉन्ग भी होता है, लेकिन इंटरनेशनल जो है टाइम बेसिस पे नहीं होता। टाइम बेसिस पे पूछा है तो इंटरनेशनल टाइम बेसिस का कोई भी नहीं है, यानी कि ये ऑप्शन आपका ऑड है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें देखिए, नेक्स्ट जो आपका स्टेटमेंट दिया है स्कोप ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स, तो माइक्रो इकोनॉमिक्स का स्कोप क्या है? तो थ्योरी ऑफ इनकम इसमें स्कोप है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। Theory of composition function, sorry consumption function, theory of consumption function हम इसमें पढ़ते हैं, बिल्कुल सही है, तो ये भी सही है। थ्योरी ऑफ वेजेस नहीं पढ़ते हम। स्कोप ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स में कौन सी चीज़ नहीं आती है? थ्योरी ऑफ वेजेस, वेतन का जो थ्योरी है हम उसको नहीं पढ़ते हैं इसमें। थ्योरी ऑफ इन्वेस्टमेंट फंक्शन हम पढ़ते हैं। तो यहाँ पे स्टेटमेंट जो है थ्योरी ऑफ वेजेस जो है ये करेक्ट हो जाएगा ऑड में। अब बात करते हैं सी सेक्शन। सी सेक्शन में कंप्लीट करना है कोरिलेशंस को, मैंने यहाँ पे ऑलरेडी फिलअप कर दिया है। यहाँ पे आपको जो है यहाँ पर देखिए अनुपात दे रखा है, straight line demand curve, then non linear demand curve, curve linear demand. यहाँ पे कर्व है तो यहाँ पे स्टार्टिंग में क्या हो जाएगा, देखिए आपका फर्स्ट वाला जो होता है वो लास्ट वाले से मैच करना चाहिए, सेकंड वाला जो है आपका थर्ड वाले से मैच करना चाहिए। तो स्ट्रेट लाइन है तो नॉन लीनियर है, और यहाँ पर जो है लीनियर डिमांड, यहाँ पर कर्व है तो यहाँ पे लीनियर आ जाएगा। इसके बाद में एक्सपोर्ट, यहाँ पे जो है एक्स को लिया गया है तो इसी तरह से इंपोर्ट में यहाँ पे एम को ले लेंगे, तो यहाँ पे एम जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। Inflation, surplus budget, then dash और डिफ्लेक्ट बजट, तो यहाँ पे रिसेशन आ जाएगा, ये भी आपका स्टेटमेंट सही हो जाएगा। प्राइमरी मार्केट, then आपका जो है यहाँ पे दिया गया है सेकेंडरी मार्केट और ओल्ड इश्यूज, तो ओल्ड इश्यूज के जगह पे देखिए मैंने बताया था आपका फर्स्ट जो है, फर्स्ट वाला जो है आपका यहाँ पे थर्ड से मैच होगा और जो सेकंड वाला है वो फोर्थ से मैच होगा। तो ओल्ड इश्यूज है तो यहाँ पे न्यू इश्यूज आ जाएंगे, ठीक है। Trade between India and Iran, international trade और trade between Maharashtra and Madhya Pradesh. अगर इंटरनेशनल ट्रेड जो है इंडिया और ईरान के बीच में होता है तो trade between Maharashtra and Madhya Pradesh, यानी कि मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र जो है इंडिया में है, यानी कि इंटरनल ट्रेड या होम ट्रेड कहलाएगा। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन ये हो जाएगा। तो इसी तरह से आपका नेक्स्ट क्वेश्चन जो है गिव एन इकोनॉमिक टर्म, तो graphical representation of demand schedule, उसको हम बोलते हैं डिमांड कर्व। नेक्स्ट जो है degree of responsiveness of a change in quantity demanded of a good to a change income only. तो जब चेंज होगा इनकम में तो क्या होगा, इनकम इलास्टिसिटी डिमांड कहलाएगा वो। आपने थ्योरी पढ़ रखी होगी। Net additional made to the total cost of production, तो मार्जिनल कॉस्ट कहलाता है वो। और डिपॉजिट्स विड्रॉल ऑन डिमांड, तो उसको डिमांड डिपॉजिट्स कहते हैं। और purchase of goods from one country and selling them to another country, उसको क्या बोलते हैं, एंटरपोर्ट ट्रेड बोलते हैं, एंटरपोर्ट ट्रेड बोलते हैं। ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, 5 सेट्स आपको दूंगा मैं। पहला सेट आप देख रहे हैं सैंपल पेपर 1 का। अब यहाँ पे एक्सप्लेन करना है कॉन्सेप्ट्स को, ठीक है। कोई भी 3 करने हैं आपको, 3 करोगे तो आपको 6 मार्क्स जो है, सॉरी हाँ 6 मार्क्स यहाँ मिल जाएंगे। बाकी इसका जो दूसरा पार्ट है उसमें आपको टोटल मिला के ये पार्ट जो है आपका जो क्वेश्चन नंबर 2 है इसमें ए पार्ट बी पार्ट मिला करके जो है 12 नंबर देंगे। फर्स्ट पार्ट जो आपको 6 नंबर देगा। तो यहाँ पे आपको बताना है identify and explain the concept and from the given illustrations. तो यहाँ पे Deepak decided to count how many times he had to travel by train in a period of a month. तो यहाँ पे इसका जो है हमारे को पहला बताना है, क्या बताना है, identify and explain the concept. तो हमारे को आइडेंटिफाई करना है कॉन्सेप्ट क्या है, स्टडी ऑफ इंडिविजुअल डिमांड का है। एक्सप्लेनेशन जो है उसका कॉन्सेप्ट क्या रहेगा तो उसको हमें बताना पड़ेगा। तो ए और बी पार्ट में हम इसका आंसर बताएंगे। इस तरह से दूसरा जो पार्ट पूछा गया है यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसका भी आंसर ए और बी पार्ट में, इसमें हम कॉन्सेप्ट को आइडेंटिफाई करेंगे और साथ में साथ एक्सप्लेन करेंगे कॉन्सेप्ट को। नेक्स्ट जो थर्ड पार्ट है, दो दो नंबर के ये आपको आंसर्स दे रहे हैं, 2 नंबर 2 नंबर 2 नंबर 2 नंबर यहाँ से मिलेंगे, 2 नंबर यहाँ से मिलेंगे और 2 नंबर थर्ड पार्ट से मिलेंगे, यानी कि 6 नंबर आपको यहाँ से प्राप्त होंगे। इसमें भी आइडेंटिफाई करना है और उसके बाद में एक्सप्लेन कर देना है कॉन्सेप्ट को। इसके बाद आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे जो आपका पड़ता है, इसमें कोई भी देखिए आपको ऑप्शंस बहुत सारे हैं, यहाँ पे बताया गया है कि आपको कोई भी 3 के आंसर्स देने हैं। मैंने सारे आंसर्स दिए हैं, आपको केवल 3 के ही आंसर्स देने होंगे एग्जाम में, ये ध्यान रखना है आपको। तो मैंने सारे आंसर्स दिए हैं, फर्स्ट पार्ट भी दिया है, सेकंड पार्ट दिया है, थर्ड पार्ट दिया है, then fourth part भी आपको बता रहा हूँ मैं। यहाँ पे भी कॉन्सेप्ट क्या है और उसका एक्सप्लेनेशन क्या होगा, और फिफ्थ पार्ट में भी आपको कॉन्सेप्ट क्या है, एक्सप्लेनेशन क्या होगा, ये बताना होगा। अब बी पार्ट जो है ये 6 नंबर फिर से आपको देगा। जैसे कि हमने देखा कि ये टोटल का टोटल आपको मार्क्स दे रहा है 12, 12 में से 6 हमने प्राप्त कर लिए हैं केवल 3 करने के बाद में, जो कि ए पार्ट का रहेगा। बी पार्ट में और 6 नंबर मिलेंगे, उसको भी हमें करना होगा, उसमें भी से 3 करना होगा, ध्यान रखना है आपको। तो सारे आंसर्स मैंने दिए हैं। यहाँ पे पार्शियल इक्विलिब्रियम और जनरल इक्विलिब्रियम में जो है आपको डिफरेंसेस बताने हैं। कोई भी 3 पार्ट करने हैं तो आपको 6 नंबर मिल जाएंगे। तो 2 रीजंस आपको लिख देने हैं आराम से, 2 रीजंस में आपको जो है क्या मिल जाएगा, 2 नंबर मिल जाएगा, ठीक है। तो आप ये वाला आंसर दे सकते हैं। दूसरे पार्ट में इंफीरियर गुड्स और सुपीरियर गुड्स क्या होते हैं, इसके डिफरेंसेस बता सकते हैं। एवरेज रेवेन्यू और एवरेज कॉस्ट क्या होता है, इसके बीच में डिफरेंसेस बता सकते हैं। Price index number and quantity index number क्या होता है, ये भी आप बता सकते हैं। तो इनमें भी डिफरेंस बता सकते हैं फॉर्मूला के साथ में। जिसका फॉर्मूला याद है फॉर्मूला लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। इंटरनल डेप्ट और एक्सटर्नल डेप्ट क्या होते हैं, तो इसके ऊपर डिफरेंसेस बता सकते हैं आप, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। इस तरह से एनी 3 आपको जो है करना है। फिर से 12 मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाएगा क्वेश्चन नंबर 3 में। यहाँ पर जो है write brief about historical review of micro economics क्या हो सकता है, तो आपको बताना है। मैंने सारा आंसर यहाँ पे दिया हुआ है, एक एक पॉइंट वाइज दिया है। इसमें से आपको केवल मात्र मात्र 3 पॉइंट लिखने हैं, उससे ज़्यादा लिखने की कोशिश नहीं करनी है। बाकी मैंने आपको मैक्सिमम पॉइंट्स दिए हुए हैं, 1 to 5 आपको पॉइंट्स दिए हुए हैं। फिर आपका सेकंड पार्ट आता है एक्सप्लेन कॉन्सेप्ट ऑफ मार्केट, क्या कॉन्सेप्ट क्या होता है उसको बताना है। तो आप जो है इसमें से भी कोई भी 3 लिख सकते हैं जो आपको अच्छा लगता है। Explain types of index number क्या होते हैं, कौन कौन से होते हैं इंडेक्स नंबर है वो आपको बताने हैं, तो ये आप बता सकते हैं। सारे के सारे इंडेक्स नंबर मैंने यहाँ पे प्रोवाइड कर रखे हैं।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, explain the reform introduced in the capital market of India. कौन कौन से रिफॉर्म्स जो है इंट्रोड्यूस किए गए कैपिटल मार्केट ऑफ इंडिया में, वो आपको बताना है। सेबी है, स्टॉक एक्सचेंज ऑफ इंडिया है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप बता सकते हैं। इसमें से कोई भी दो तीन आपको जो भी अच्छा लगता है वो आप याद कीजिए, ईजीएस्ट याद कीजिए, सबसे बेस्ट रहेगा आपका। Explain the trends in India's imports. India import में जो ट्रेंड्स हैं उनको हमें बताना है। पेट्रोलियम है, गोल्ड है, कौन कौन से ट्रेंड्स हैं जो हम फॉलो करते हैं, फर्टिलाइजर्स है और एन स्टील है, ठीक है। इसमें से कोई तीन लिख सकते हैं आप। इसके बाद जो है फोर्थ स्टेटमेंट आपका जो चालू होता है, इसमें भी 3 करने हैं कोई भी। अगर आप 3 करते हैं तो आपको 12 मार्क्स मिलेगा, यानी कि 3 × 4 हो जाएगा, ठीक है। 3 × 4 यानी कि 12 मार्क्स मिल जाएगा। तो यहाँ पे ये सारे के सारे आपको इसमें एग्री भी करना है, डिसएग्री भी करना है अगर ज़रूरत पड़ेगी तो। तो when price of Giffen goods falls the demand for it increases. क्या गिफिन गुड्स के जब प्राइस ऊपर उठती है, सॉरी फॉल्स होती है, मतलब डाउन जाती है, तो क्या डिमांड इसकी इंक्रीज होती है या बताना है। तो ये स्टेटमेंट क्या है, ये एग्री है या डिसएग्री है? तो हम कहेंगे डिसएग्री है। रीजंस बहुत सारे हैं गिफिन गुड्स के बारे में आपने समझा हुआ है, तो इसका स्टेटमेंट आप जो है अपनी मर्जी से दे सकते हैं, रीजंस मैंने दिए हुए हैं। इस तरह से दूसरा जो प्रश्न है उसको भी आपको बताना है कि इसमें जो है आप एग्री हैं या नहीं है। अगर एग्री हैं तो उसके रीजंस क्या होंगे ये भी बताना है। तो इस तरह से आपके क्वेश्चंस हैं जो डिज़ाइन किए गए हैं, स्टेटमेंट आपको लिखना है, रीजंस भी लिखना है, ये ध्यान रखना है। अगला जो क्वेश्चन है थर्ड नंबर आप देख सकते हैं, several factors determine the supply. तो यहाँ पे आपको बताना है कि कौन कौन से जो फैक्टर्स हैं जो डिटरमाइन करते हैं सप्लाई को, कौन कौन से रीजंस हैं उसमें आप लिख देंगे तो ये आपका आंसर हो जाएगा। इस तरह से आगे बढ़ेंगे तो फोर्थ आपका है, तो कोई भी तीन ही करना है आपको, मैंने सारे आंसर्स दिए हुए। लेकिन अगर आप ये क्वेश्चन पेपर्स पढ़ते हैं जो जो मैं आपको दे रहा हूँ तो आपको विश्वास हो जाएगा, जब आप एग्जाम दे पाएंगे तो आपको विश्वास हो जाएगा कि हाँ वाकई में ये जो क्वेश्चन पेपर्स थे ये हमारे लिए जड़ी बूटी यानी रामबाण का काम करने वाले हैं। यहाँ पे money market plays an important role in India, तो मनी मार्केट जो है इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है क्या इंडिया में, ये आपको बताना है। तो इसका आपको बताना है पहले तो स्टेटमेंट करेक्ट है या नहीं है। अगर करेक्ट है तो आप एग्री कर जाएंगे, अगर एग्री कर जाएंगे तो उसका रीज़न दे देंगे, अगर इनकरेक्ट है तो आप डिसएग्री कर जाएंगे, डिसएग्री करेंगे तो भी आपको रीज़न देना होगा। तो ये आपको ध्यान रखना है, कोई भी स्टेटमेंट जो है आपको इसमें सही देना है, ठीक है। और मैंने सारे स्टेटमेंट आपको यहाँ पे लिख दिया है, फुलफिल कर दिया है। 3-4 स्टेटमेंट जो है क्वेश्चन के हिसाब से आपको, अगर 4 नंबर का क्वेश्चन है 4 पॉइंट दीजिए, 2 नंबर का क्वेश्चन है 2 नंबर दीजिए, तो इस तरह से आपका ये स्टेटमेंट रहेगा। अब आगे बढ़ते हैं, आपका स्टडी the following table. यहाँ पे जो है आपको इस टेबल को एनालिसिस करना है। यहाँ पे प्राइस देखेंगे तो 10 है, फिर 30 है और फिर 50 है, बीच में डब्बा खाली था, इसको मैंने अभी इसको फिलअप करा है। और डिमांड फॉर पेन क्या है, 10 के लिए 500 है, तो बाकी 400 है, फिर 200 है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि 10 के लिए अगर 500 है तो 20 के लिए कितना हो जाएगा, 400 हो जाएगा, 30 के लिए कितना हो जाएगा, 300। यानी कि यहाँ पर जो आपका डिमांड ऑफ पेन है वो किसके हिसाब से बढ़ रहा है, वो आपका एक पैटर्न में बढ़ रहा है। पैटर्न को आपको समझना होगा, इस तरह के पैटर्न्स आपको स्कूल में सिखाए गए होंगे, इस स्कूल को समझना है, अरे सॉरी इस क्वेश्चन को समझना है, उसके बाद में कोई भी दो क्वेश्चन के आंसर देने हैं। फर्स्ट क्वेश्चन का मैंने आंसर आपको यहाँ पे दिया हुआ है, आप चाहें तो दूसरा भी क्वेश्चन कर सकते हैं। और यहाँ पे पूछा है कंप्लीट the above table, तो हमने कंप्लीट कर दिया है। और which type of relationship is found between price of pen and demand of pen, तो इनवर्स रिलेशन देखने को मिल रहा है। जैसे जैसे यहाँ पे प्राइस कम है तो यहाँ पे डिमांड जो है बढ़ रही है, प्राइस ज़्यादा हो रहा है डिमांड घट रही है, तो इनवर्स रिलेशन है। प्राइस बढ़ रही है तो डिमांड कम हो रहा है। ये देखें यहाँ पे प्राइस बढ़ी है, 50 रुपये हुआ तो डिमांड हो गया 100 रुपये, 100 पेन 100 मतलब खरीदे जाएंगे जब 50 रुपये की कीमत होगी, लेकिन 10 रुपये की कीमत है तो 500 पेन खरीदे जा रहे हैं, तो ये डिमांड हो गया है। यहाँ पे इनवर्स रिलेशन यानी उल्टा रिलेशन देखने को मिल रहा है। इस तरह से आपका सेकंड क्वेश्चन है। आप कोई भी क्वेश्चन करें ध्यान रखें कि आपसे क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है। जैसे कि मैंने बताया था स्टेटिव में आपको मैं कि एनी टू क्वेश्चंस आपको यहाँ पे करने हैं। दो करेंगे 8 नंबर मिलेगा, यानी कि 2 × 4, ठीक है। तो आपको दो क्वेश्चंस करने हैं। ये आपके पास ग्राफ है, इस ग्राफ को जो है आपको देखना है। उसके बाद में दो चीज़ें आपको यहाँ पे कैलकुलेट करनी है, दोनों को मैंने यहाँ पे दे दिया है और दोनों के आंसर्स आप देख सकते हैं। तो इस तरह से आपको थोड़ा सा ढंग से पढ़ना है। स्टडी केस जो है यहाँ पर आधारित क्वेश्चन है, पहले आपको दिया गया स्टडी करना है, उसके बाद में क्वेश्चंस पूछे गए हैं, 2-2 मार्क्स देंगे ये आपको। तो यहाँ पर जो है सारे के सारे ऑप्शंस में मिलेंगे आपको, कोई भी दो ही करने हैं, ध्यान रखना है। तो मैंने यहाँ पे आंसर्स दे दिया है। इसके बाद में answer the following any two करने हैं फिर से आपको, और यहाँ पे 16 मार्क्स यानी कि 8 × 2 हो जाएगा, ठीक है। 16 मार्क्स यानी कि 8 नंबर का एक क्वेश्चन आपको पड़ेगा, एनी टू करने हैं, यानी कि ये बड़े क्वेश्चन हो गए। तो यहाँ पे आपको कम से कम एटलीस्ट 6 to 7 8 part जो है आपको 8 तो कम से कम नंबर लिखने ही लिखने हैं। सेकंड पार्ट आप करना चाहें तो इसमें भी 8 पार्ट आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे डेफिनेशन बता दोगे, इसमें आपका जो है थ्योरेटिकल डिफिकल्टीज बता दोगे, तो इसमें भी आपको बहुत सारे पार्ट्स लिखने पड़ेंगे, ठीक है। इस तरह से आपका ये आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट जो पार्ट है इसमें आपको एक्सप्लेन करना है various sources of public revenue कौन कौन से हो सकते हैं। तो टैक्सेस के द्वारा जो है हम ले सकते हैं, कौन कौन से हैं, इनडायरेक्ट हो सकते हैं, इनडायरेक्ट हो सकते हैं। नॉन टैक्सेस रेवेन्यू में क्या हो सकते हैं, फीस हो सकते हैं, principle of public goods and services हो सकते हैं, स्पेशल में असेसमेंट हो सकते हैं, फाइन्स एंड पेनल्टीज हो सकती है, गिफ्ट ग्रांट्स एंड डोनेशंस हो सकते हैं, स्पेशल लेव्स हो सकती है, उसके अलावा जो है बोरोइंग्स हो सकती है। तो यहाँ पर आपने देखा जिस तरह का क्वेश्चन पेपर मैंने आपको शो करा, इस क्वेश्चन पेपर को आप स्टडी करते हैं तो आपका आधा टेंशन तो फ्री हो जाएगा। बाकी सैम्पल पेपर नंबर 2, 3, 4, 5 आने वाले हैं हर सब्जेक्ट के। तो अगर आप चैनल पर बने हुए हैं तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, प्लेलिस्ट आपके सामने आ रही है इसको चेक करिए। सारे के सारे सॉल्यूशंस दूंगा, एक भी प्रश्न नहीं छोड़ूंगा आपके लिए और हर चीज़ आपको पढ़ाऊंगा। बस आपके ऊपर डिपेंड है कि आप कितना पढ़ पाते हैं। बाकी मैंने प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर दिए हैं, उनको आप चेक कर सकते हैं प्लेलिस्ट के माध्यम से। आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से आपने कुछ बेहतरीन सीखा होगा। Thank you very much, have a good day.